हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Saurabh Technical में आप लोग का स्वागत है। आज हम आप लोग को बताने जा रहे हैं कि ceiling fan का वायरिंग connection कैसे होता है। जैसे जो कॉइल होता है, ceiling fan का कॉइल, उसमें connection कैसे होता है। उसमें एक स्टार्टर और एक रनिंग होता है, दो पॉइंट होता है, जिसमें पॉइंट में जो स्टार्टर में होता है, स्टार्टर में दो पॉइंट निकलता है और रनिंग में दो पॉइंट निकलता है। तो स्टार्टर और रनिंग का <coughs> हम आपस में क्या करते हैं, आपस में शॉर्ट कर देते हैं, मतलब जोड़ देते हैं आपस में। जोड़ के जो आपस में निकलता है हमारा न्यूट्रल बन गया। और बाकी जो दो वायर बना स्टार्टर और रनिंग का, जो स्टार्टर और रनिंग का जो वायर बचता है वो हमारा कैपेसिटर में चला जाता है, कैपेसिटर में चला जाता है। और कैपेसिटर से फिर हमको वायर जो कनेक्टर होता है उसमें कैसे connection होता है, आइए इसको हम वीडियो के माध्यम से आपको ड्राइंग और के माध्यम से इसको हम आपको connection करके दिखाते हैं कि इसका connection कैसे होता है। देखिए ceiling fan का कैसे connection होगा, इसका हम आपको connection करके दिखाते हैं कि कॉइल का, फैन कॉइल का, ceiling fan का कॉइल का connection कैसे कंडेंसर से होता है। और ये वायर कनेक्टर है जो ceiling fan में आप देखते होंगे कि ceiling fan में लगा रहता है और उसका कॉइल में से चार वायर निकला रहता है, तो दो कॉमन किया रहता है आपस में और कॉमन करके और तीन वायर ऐसे निकला रहता है। कोई कोई में चार वायर निकला रहता है, तो चार वायर को कैसे कनेक्ट करेंगे और तीन वायर को कैसे कनेक्ट करेंगे। तो जैसे दो वायर को आपस में शॉर्ट कर दिया जाता है, जैसे कॉइल है, एक कॉइल में ये वाला पॉइंट और दो स्टार्टर और रनिंग होता है, स्टार्टिंग और रनिंग होता है, तो स्टार्टर और रनिंग का आपस में तार दोनों को जोड़ दिया जाता है और जोड़ को उसको कॉमन निकाल लिया जाता है, जो हमारा उसमें न्यूट्रल चला जाता है, न्यूट्रल वाला connection चला जाता है। और जो बाकी दो वायर बचता है, एक ब्लू वायर है, एक रेड वायर, जो ब्लू और रेड वायर बचता है, जो हमारा कंडेंसर है, कैपेसिटर, कैपेसिटर में ये दो वायर रहता है, वो कैपेसिटर में दोनों वायर को ऐसे ज्वाइंट हो जाता है और ज्वाइंट होके ये वायर कनेक्टर है और ये फैन रेगुलेटर और स्विच, फैन रेगुलेटर से फिर कैसे निकलेगा, यहाँ मेन सप्लाई हो गया और स्विच में कैसे आएगा, स्विच से यहाँ से मेन सप्लाई होगा, मेन एसी 220 वोल्ट जो सप्लाई होगा स्विच में जाएगा और स्विच से आउट करके हमारा रेगुलेटर में जाएगा। रेगुलेटर से जो वायर निकलेगा, जो हमारा कंट्रोलर होगा इसमें वायर वाला में, वायर कंट्रोलर में। आइए इसका हम connection इसको कैसे करते हैं से कर दिखाते हैं। सबसे पहले तो पंखा में से हम कॉइल में से तीन वायर को निकालेंगे।
ये हमारा चार वायर हम निकाल दिए आपको समझाने के लिए कि कॉइल में से कैसे चार वायर निकलता है। तीन वायर वाला फिर से हम आपको इसका वीडियो बना के आपको हम डाल देंगे तीन वायर वाला। तो सबसे पहले क्या होगा, ये जो हमारा दोनों वायर है जो फैन से जो निकला हुआ है, ये आपस में दोनों क्या हो जाएगा, शॉर्ट कर देंगे इसको, ये दोनों वायर को ये आपस में दोनों को कनेक्ट कर देंगे। जैसे कॉइल ये हमारा है, देखिए एक कॉइल है हमारा, एक कॉइल स्टार्टर ये हो गया और ये रनिंग हो गया। तो क्या हो गया, स्टार्टर और रनिंग को आपस में जोड़ दिए हैं, स्टार्टर और रनिंग को आपस में एक एक पॉइंट जोड़ दिए हैं। और जो ये दो वायर दो वायर बचा, ये दोनों वायर जो स्टार्टर और एक रनिंग का है, ऐसे चाहते तो ये अंदर से आप तीन वायर निकाल सकते थे, ये आपस में दोनों को शॉर्ट करके और एक ही वायर निकालते। जैसे अभी हम एक वायर निकाले थे तो फिर सोचे कि आपको उतना समझ में अभी नहीं आएगा, इसलिए हम यहाँ से दोनों वायर निकाल दिए। तो अब क्या हो जाएगा, ये हमारा न्यूट्रल हो गया जो हमारा कैपेसिटर में, वायर कनेक्टर में जाएगा। वायर कनेक्टर में तीन पॉइंट रहता है, इस वाले पॉइंट में चला गया। और दूसरा जो ब्लू वायर हमारा निकला, उसी तरह यहां से बीच वाला पॉइंट में चला जाएगा।
ये हमारा रेड वायर इसमें चल गया। अब इसमें हम कंडेंसर किसमें जोड़ेंगे? ये तो हमारा न्यूट्रल हो गया, जो आपस में शॉर्ट दोनों कर दिए हैं। क्या किए हैं? स्टार्टर और रनिंग को, स्टार्टर और रनिंग को आपस में जोड़ दिए हैं, और जो दो वायर बचेगा स्टार्टर और रनिंग का, वो दोनों निकाल दिए हैं, जो ला के हम वायर कनेक्टर में डाल दिए हैं। वायर कनेक्टर में यहाँ न्यूट्रल वाला हमारा पॉइंट चला जाएगा और इसमें हमारा दोनों कैपेसिटर्स हो जाएगा। तो एक में फेस चला जाएगा और एक में कंडेंसर, दोनों वायर पहले ये दोनों, ये दोनों वायर में कंडेंसर जाएगा और यहाँ से आउट करेगा, जो हमारा देखते हैं जो पंखा में लगाते हैं फेज और न्यूट्रल, वो फेज और न्यूट्रल हमारा निकलेगा, जो हमारा स्विच और डिवाइस में कनेक्ट होगा। ये कंडेंसर को जो वायर निकाला, जो हमारा वायर कनेक्टर में चला गया। अब दूसरा जो ये जो पॉइंट हमारा निकला,
अरे वहाँ लेबर यहीं जाके भोर भोर पे खा लेबर भोर भोर आप ही पहले हाँ आप ही आप ही घर काटा का तो।
ये हमारा कंडेंसर जो है कैपेसिटर, वो कैपेसिटर हमारा क्या चला गया, जो ब्लू वाला वायर जो ये तो हमारा शॉर्ट करके आपस में दोनों को जोड़ दिए स्टार्टर और रनिंग को, जो वायर निकला जो है हमारा न्यूट्रल हो गया, और जो बाकी दो वायर बचा जो हमारा वायर कनेक्टर में कैपेसिटर चला गया। अब इससे हमारा जो आउट करेगा, इसमें आउट कौन चला गया, इसमें तो आउट नहीं करेगा। एक स्टार्टिंग ये तो हमारा पंखा का कनेक्शन हो गया। अब पहले हम स्विच का इसमें कनेक्शन कर लेंगे, उसके बाद रोटरी से कैसे पंखा में जुटेगा वो करेंगे। देखिए यहाँ हमारा यहाँ पे फेज और न्यूट्रल है, स्विच है, रेगुलेटर है। स्विच में दो पॉइंट होता है, नीचे वाला में इन कर गया, उसी तरह से रेगुलेटर में दो वायर रहता है निकला हुआ, रेड या ब्लू कुछ भी कोई कलर का वायर इसमें निकला रहता है।
ये तो हमारा स्विच और रेगुलेटर का connection हो गया। अब इसको हम पंखा में कैसे जोड़ेंगे, तो ये जो देख रहे हैं यहाँ पे रेड वायर जो हम यहाँ पे निकाले हैं पॉइंट, ये रेड वायर यहाँ से निकलेगा। जो हमारा रेगुलेटर से आउट वाला जो पॉइंट है, ये हमारा आउट वाला पॉइंट हो गया। यहाँ से इन किया, यहाँ से आउट किया, फिर यहाँ से इन किया। अब इसमें हम न्यूट्रल जोड़ेंगे।
खड़ा करके गया है। तीस रुपया लेना था उसे इसलिए खड़ा। वो आएँगे तो हम दे देंगे। मोटरसाइकिल है उनका ट्रैक्टर लेके आएँगे, कहीं आएँगे, हम हैं, हम उतना तीस मिला देंगे, हम उतना दे देंगे।
देखिए इसका connection तो हो गया, पर इसको connection कैसे होगा हुआ से हम आप लोग को पहले समझा देते हैं। सबसे पहले देखिए ceiling fan है हमारा, जो कॉइल में से जो वायर निकलता है, चार गो वायर कॉइल में से निकलता है। एक स्टार्टर होता है, एक रनिंग होता है। तो स्टार्टर में दो वायर और दो वायर रनिंग में निकलता है। तो रनिंग में स्टार्टर और रनिंग वाला जो वायर है, स्टार्टर और हमारा रनिंग वाला वायर, जो स्टार्टर और रनिंग वाला वायर जो है दो को, वो दोनों आपस में जिस जिस साइड से है, मान लीजिए ये हमारा कॉइल है, तो यहाँ से जो दो पॉइंट निकला और फिर एक कॉइल है, इसमें दो दो कॉइल ऐसे रहता है।
तो जो ये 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 दोनों जो कॉइल है आपस में, ये दोनों कॉइल को हम शॉर्ट कर दिए। जैसे यहाँ पे देखिए शॉर्ट किए हैं, आपस में जोड़ दिए हैं। और जो ये दोनों वायर जो हमारा निकला, ये ए वाला पॉइंट और ए वाला पॉइंट, ये दोनों पॉइंट को क्या किए हम, ए वाला पॉइंट निकला जो हमारा सीधे वायर ज्वाइंटर में चला गया, जो कैपेसिटर उसमें लगेगा, जो ए दोनों वायर में कैपेसिटर लगेगा। और ये जो ये दोनों वायर में हमारा न्यूट्रल, ए वाला में हमारा न्यूट्रल चला गया और ए वाला वाला दोनों वायर में हमारा कैपेसिटर चला जाएगा। तो देखिए हैं जैसे ये दोनों अब आपस में निकाल के यहाँ शॉर्ट किए, तो उसी तरह से एक कैपेसिटर चला गया, कैपेसिटर में चला गया, और कैपेसिटर से इसमें से जो निकला सो सीधे हमारा ब्लू वायर जो हमारा वायर जो एंटर है उसमें चला गया, इसमें न्यूट्रल चला गया। जैसे देख रहे हैं कि यहाँ से न्यूट्रल घूरा है, पूरा यहाँ से न्यूट्रल सप्लाई मेन गया है और न्यूट्रल सप्लाई जाके ज्वाइंटर में न्यूट्रल वाला में चला गया। और उसी तरह से ब्लू वाला और रेड वाला जो वायर है जो ज्वाइंटर में हमारा आया, जो कैपेसिटर का है, कैपेसिटर में जो दो पॉइंट होता है, दो तार है, जो तो दोनों तार में से एक एक सीधा चलता है और एक उल्टा चलता है। तो हमको अगर उल्टा चल रहा है तो आपस में इसको पलट देंगे, चाहे इसको उसमें डाल देंगे या उसको इसमें डाल देंगे। कैपेसिटर में, कैपेसिटर के काम है कि सीधा और उल्टा चलाता है, तो कैप उल्टा चलाता है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ से हम सीधा यहाँ से डाल दिए कैपेसिटर का दोनों वायर, ब्लू वाला ब्लू वाला वायर में और रेड वाला रेड वाला वायर में, ये तो हमारा ज्वाइंटर में हो गया, जो पंखा में लगा रहता है ज्वाइंटर उसमें हो गया। तो उससे हमको वायर निकालना रहता है, ज्वाइंटर के ऊपर से वायर निकालना रहता है, जो हमारा बोर्ड में कंट्रोल होगा। तो क्या होगा, तो देखिए यहाँ से पला माइनस ये क्या बोलते हैं, न्यूट्रल वाला जो पॉइंट हमारा आया, सो न्यूट्रल वाला सीधे हमारा न्यूट्रल चला गया, बोर्ड में कनेक्शन रहता है। और बोर्ड में यहाँ से फेज जो हमारा चला, फेज हमारा आया, वो स्विच के, स्विच में दो पॉइंट रहता है, दो पॉइंट रहता है। जो नीचे वाला पॉइंट है उसमें हम इनपुट देंगे, जो मेन सप्लाई आया है वो इनपुट जाएगा और आउटपुट करके, जैसे ये रेगुलेटर है, रेगुलेटर में हमारा दो पॉइंट निकला रहता है, दो वायर उसमें निकला रहता है, चाहे ब्लैक ब्लैक निकल रहा है, चाहे रेड रेड निकल रहा है, चाहे कोई कलर का वायर निकला रहता है। तो जो हमारा स्विच का जो ऊपर वाला पॉइंट है, स्विच का देख रहे हैं ऊपर वाला पॉइंट, स्विच का ऊपर वाला पॉइंट से हमारा क्या चला गया, कैपेसिटर के एक तार में चला गया। जो यहाँ से स्विच ऑन करेंगे तो ये कैपेसिटर में लाइन जाएगा। और जो कैपेसिटर से जो दूसरा वाला वायर है जो आउट करके हमारा ceiling fan के वायर कनेक्टर में चला गया। क्या चला गया इसमें, वायर कनेक्टर में चला गया। इसी तरह से इसका कनेक्शन होता है, ceiling fan का कनेक्शन रहता है। एक कॉइल रहता है, यहाँ पे एक कॉइल है, कॉइल से चार वायर निकला है, आपस में शॉर्ट किया हुआ है, दो वायर न्यूट्रल वाला, जैसे अभी हम आपको ऐसे बताएं करके।
और एक कनेक्टर आता है और यहाँ से सीधे यहाँ चला जाता है Wire कनेक्टर में और कैपेसिटर इसी में लगा रहता है। कैपेसिटर ये देखिए यहाँ पे कैपेसिटर लगा रहता है और कैपेसिटर को वायर इसमें जोड़ा रहता है, ब्लू वाला ब्लू वाला में और रेड वाला रेड वाला में जोड़ा रहता है। और उसी तरह से Wire कनेक्टर, तो फिर हम इसमें कनेक्ट किए क्या, फ़ेज़ और न्यूट्रल, स्विच से कंट्रोल और रे, रेगुलेटर से कंट्रोल इसको हम किए। जैसे मैं अभी बताया कि Ceiling fan का connection कैसे होता है, आपको तो समझ में आ गया होगा कि इसका connection हम कैसे किए हैं। सबसे पहले मेरा क्वाइल था, क्वाइल से हमारा चार वायर निकला था जो आपस में दोनों को हम जोड़ दिए थे। जोड़ के जो माइनस वाला पॉइंट हो गया वो हमारा माइनस पॉइंट हो गया, और जो बाकी दो वायर जो हमारा निकला वो हमारा कैपेसिटर में चला गया। और जो Wire ज्वाइंटर है, Wire ज्वाइंटर में हमारा कितना वायर आ गया, तीन वायर आ गया। जो एक वायर जो था जो हमारा न्यूट्रल में चला गया था, और बाकी जो दो वायर था जो हमारा कैपेसिटर में चला गया। इसमें हम स्विच इस्तेमाल किए थे और रेगुलेटर इस्तेमाल किए थे। तो हम कैसे फ़ेज़ जो मेन मेरा सप्लाई था वो हमारा स्विच के नीचे वाला पॉइंट में आया, इन किया, और ऊपर वाला पॉइंट से जो हमारा निकला, जो हमारा रेगुलेटर था, रेगुलेटर के एक पॉइंट में जुट गया, और एक दूसरा पॉइंट में जो निकला वो हमारा Wire कनेक्टर में चला गया। इसी तरह से Ceiling fan का connection होता है। वीडियो को लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.